नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल अनोखी पन्ना जीके पर। दोस्तों अगर आप भविश्य में सरकारी नौकरी करना चाहते हैं या सरकारी नौकरी की तयारी करते हैं, तो हम लाए हैं आपके लिए 10 बहुत ही महत्वपूर्ण जीके के सवाल तो विडियो को लास तक जरूर देखें, अगर आप इन में से किसी भी सवाल का आंसर पहले से जानते हैं, तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं, चलिए शुरू करते हैं, आपका पहला सवाल है, कौन सा पक्षी सिर्फ बारिश का ही पानी पीता है, ए, कोयल, बी, शुतुर मुर्ग, सी, तोता, डी, चातक पक्षी, इसका सही जवाब है, बी, शुतुर मुर्ग, आपका दूसरा सवाल है, कौन सा जीव सिर्फ कटने के बाद भी साथ दिनों तक जीवित रहता है, ए, हाथी, बी, घोडा, सी, बिच्छू, डी, कौक्रोच, इसका सही जवाब है, आपका तीसरा सवाल है, किस ब्लाद ग्रूप को मच्छर कम कारते हैं, ए, बी, ब्लाद, बी, ओ, ब्लाद, सी, ए, ब्लाद, डी, बी, नेगेटिव ब्लाद, इसका सही जवाब है, सी, ए, ब्लाद, आपका चौथा सवाल है, कौन सा जानवर भोजन करते समय आंसु बहादा है, ए, घोड़ा, बी, भालू, सी, उन्ट, डी, मगरमच्छ, इसका सही जवाब है, डी, मगरमच्छ, आपका पांचवा सवाल है, भारत के किस राज में दो घंते पहले सूर्य निकलता है, ए, उत्तराखंड में, बी, राजस्थान में, सी, अरुणाचर प्रदेश में, डी, गुजरात में, इसका सही जवाब है, सी, अरुणाचर प्रदेश में, दोस्तों हम पांच सबाल और उनके जवाब हाल कर चुके हैं, अज के सबाल जवाब बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को अवश्य लाइक करें और अपने ज्यान को रोजाना बढ़ाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सबाल नंबर चेंग, किस देश में डहेज लेने पर फांसी की सजा सुना जाती है? ए, सूडान देश में, बी, भारत देश में, सी, इटली देश में, डी, चीन देश में, इसका सही जवाब है, सी, इटली देश में, सवाल नंबर साथ, सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा है? ए, केले का, बी, नीम का, सी, बान्स का, डी, सपेटा का, इसका सही जवाब है, सी, बान्स का, सबाल नंबर आठ, भारत का सबसे मेंगा नदर कौन सा है? इसका सही जवाब है, बी, मुमई, सबाल नंबर नो, स्वर्ण मंदर कहां स्थित है? ए, जम्मू कश्मीर में, बी, लुधियाना, सी, अम्रिचसर, डी, उडीसा, इसका सही जवाब है, सी, अम्रिचसर, सबाल नंबर दस, गूगल की स्थापना कब हुई थी? इसका सही जवाब आप लोग कमेंट में बताएं, दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने ज्यान को रोजाना बढ़ाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों